साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Hada vets club में। एआई कराने के बाद, सीमन कराने के बाद या क्रॉस कराने के बाद बस आप एक चीज खिला दो, आपकी गाय भैंस पक्का गाभिन रुक जाएगी, यानी एक ही बार में गाभिन ठहर जाएगी। यदि यह समस्या आपके साथ भी आती है कि आपने एआई करवा ली लेकिन आपकी गाय प्रेग्नेंट नहीं रुकी, आपने सीमन करवा लिया लेकिन आपकी भाई गाभिन नहीं ठहरी, आपने सांड से क्रॉस करवा लिया, आपने बुल से क्रॉस कर लिया लेकिन आपकी गाय भैंस प्रेग्नेंट नहीं रुक रही, बार बार हीट पे आ रही है, बार बार एआई करवा रहे हैं लेकिन फिर भी वह गाभिन नहीं रुक रही। तो दोस्तों इसके लिए मैं आपको ज़बरदस्त चीज़ लेकर आया हूँ, जिस चीज़ को खिलाकर, जिस दवा को खिलाकर अब आप अपनी गाय भैंस को एक ही बार में उसको प्रेग्नेंट करा सकते हैं, उसको गाभिन रुकवा सकते हैं। तो गजब की जानकारी दोस्तों इस वीडियो में देंगे। तो उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आइए बिना देर करे वीडियो हम शुरू करते हैं। दोस्तों ये सबसे बड़ी समस्या है कि पशु का गाभिन नहीं रुकना, इसीलिए मैं आपको वह दवा बताऊंगा, एक ऐसा फार्मूला बताऊंगा जिसको खिलाकर, जिसको पिलाकर आप अपनी गाय भैंस को आसानी से प्रेग्नेंट ठहरा सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, मान लीजिए कोई आपकी गाय है, आपने उसकी एआई करवाई, बीज रखवाया, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवाया, बुल से क्रॉस करवाया, लेकिन फिर भी वह माँ नहीं बनी, लेकिन फिर भी वह गाभिन नहीं रुकी। तो वहाँ पर पशु मालिक सोचता है कि अब क्या करें, डॉक्टर भी सोचते हैं इस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए। तो दोस्तों वहाँ पर आपको क्या करना है, यह दवा आपको देनी, कब देनी है, एआई करवाने के बाद, सीमन रखवाने के बाद या बुल से क्रॉस करवाने के बाद आप किसी भी वक्त दे सकते हैं। किसी भी वक्त का मतलब एआई करवाने के एक घंटे बाद आपको यह दवा देनी है। वह दवा कौन सी है? मेहंदी के पत्ते। मेहंदी के पत्ते, इनसे क्या होगा? आपकी गाय गाभिन रुकेगी, आपकी भैंस गाभिन रुकेगी, आपकी गाय गर्भवती हो जाएगी यह दवा देने से। ऐसा क्या है इसमें? इसकी तासीर ठंडी और इसमें वह तत्व है जिन तत्वों की पशुओं को कंसीव करने में मदद मिलती है, वह सारे तत्व मेहंदी के अंदर है। तो आपको क्या करना है, एक किलो आपको मेहंदी के पत्ते लेने हैं। जिस भी गाय को आपने क्रॉस करवाया, सीमन रखवाया, एआई करवाई, ये उसके बाद आपने एक घंटे बाद एक किलो मेहंदी के पत्ते आप उसको खिला दे, कूट कर रस बनाकर पिला दे, कैसे भी उसको एक किलो मेहंदी के पत्ते आपको खिलाने हैं। फिर देखिए क्या चमत्कार होगा, वह जादू रिजल्ट दोस्तों आपको मिलेगा देखने को कि जो गाय आपकी बार बार रिपीट हो रही है वह रिपीट होती बंद हो जाएगी और आपका पशु एक ही बार में अब गाभिन रुक जाएगा। हमारी वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, लाइक करना और सब्सक्राइब करना। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.